ज़्यादा खुशी है, सबसे ज़्यादा खुशी है इसलिए कि हम लोग पड़ोस पड़ोस में हम लोग का घर और हम लोग के बगल में एयर एयरपोर्ट होटल खुल रहा है।
कभी नहीं देखे थे, अभी मुजफ्फरपुर में तो फर्स्ट बार देख रहे हैं।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं live cities. मेरा नाम अभिषेक है। मुजफ्फरपुर वालों खुश हो जाइए। खुशी इस बात की कि कम से कम उड़ नहीं सके तो रेस्टोरेंट में खाएंगे तो सही। ये मेरे पीछे आप देख रहे हैं प्लेन है, NEPC airlines का प्लेन है, साउथ की कंपनी थी जो बंद हो चुकी है और अब इसमें रेस्टोरेंट बनने की बात सामने आई है। रेस्टोरेंट बनेगा, क्या बनेगा इसमें?
जिसमें एक रेस्टोरेंट का प्लान किया जा रहा है।
कैसा, मतलब क्या होगा उसमें?
इस प्लेन के अंदर आप बैठ के हवाई जहाज़ के आनंद के साथ भोजन कर सकेंगे। वैसे लोग यहाँ पर के मुजफ्फरपुर के जिन्होंने हवाई जहाज़ में ट्रेवल नहीं किया है या जिन्होंने हवाई जहाज़ को नज़दीक से नहीं देखा है, वैसे लोगों के लिए ये एक बहुत ही अच्छा अनुभव होगा।
कहाँ से मंगाया गया प्लेन?
जी, ये प्लेन कोयम्बटूर से लाया गया है। जी।
तो कितना खर्चा लगा इसको लाने में?
ये तो मैनेजमेंट का बात है, ये एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जो ये रेस्टोरेंट का बिजनेस कर रही है, तो ये मैनेजमेंट के अंदर की बात है।
तो ये मुजफ्फरपुर में ही इसी आसपास में।
जी। इसी पर खुलेगा, इसी लैंड पर ये रेस्टोरेंट खुलेगा। ये लैंड जो है सो यहाँ के स्थानीय व्यक्ति का है जिसे कंपनी ने लीज पर लिया है।
अच्छा, काफ़ी लोग इसको देखने आ रहे हैं, लगातार लोग आते हैं, सेल्फी खींचने इसमें।
जी जी, ये तो मतलब आपने मतलब कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि पताही में एयरपोर्ट बनने वाला था लेकिन वो नहीं बन सका, दरभंगा चला गया। तो यहाँ के लोगों के मन में एक बहुत ही कशिश था कि वो लोग हवाई जहाज़ का आनंद नहीं ले सकते हैं। तो वैसे लोगों के लिए ये बहुत ही आनंददायक क्षण है कि यहाँ पर आके वो सेल्फी लें या इसको छू के देखें या एक अलग ही तरह का अनुभव महसूस करें।
कब तक ये चालू हो जाएगा?
जी, इसका अब असेंबलिंग का काम, उसके बाद पेंटिंग, इंटीरियर, एक्सटीरियर, लैंडस्केपिंग होते होते मुझे लगता है कि दो से ढाई महीने तो लग ही जाएंगे।
दो से ढाई महीने चालू हो जाएगा। दो से ढाई महीने बाद इसमें खा सकते।
जी जी। जी, दो से ढाई महीने के बाद आप इसमें।
ज़्यादा खुशी है, सबसे ज़्यादा खुशी है इसलिए कि हम लोग पड़ोस पड़ोस में हम लोग का घर और हम लोग के बगल में एयर एयरपोर्ट होटल खुल रहा है।
काफ़ी खुशी है, सेल्फी लेना है।
जी, काफ़ी खुशी है। जी, सेल्फी लेने आए थे।
ओहो, अच्छा है।
जी, बहुत अच्छा है, हम लोग के बगल में तो खुल रहा है, हम लोग के लिए तो बगल का चीज़ है ये सब तो।
बहुत खुशी हो रही है पूरे बिहार में, ठीक है। पूरे बिहार में पहला जो है सो पहला हवाई जहाज़ का होटल खुल, हवाई जहाज़ में होटल खुल रहा है, तो बहुत खुशी मिल रही है हम लोग को। अपने मुजफ्फरपुर में ही खुल रहा है, ठीक है।
सेल्फी खिंचवाने आए हैं,
यहाँ पे हम लोग देखने आए हैं, सेल्फी लेने नहीं आए हैं। कुछ बच्चे हैं हमारे साथ जो सेल्फी लेंगे, आ, वो देखे हैं।
आप लोग देखने आए हैं, बहुत खुशी है।
हाँ, हम देखने आए हैं, बहुत खुशी है।
बहुत ज़्यादा खुशी है, रोज़ आना जाना रहेगा, होटल खुल रहा है, रोज़ आना जाना रहेगा। हम लोग तो कभी देखे नहीं थे इससे पहले।
कभी नहीं देखे थे अभी मुजफ्फरपुर में तो फर्स्ट बार देख रहे हैं।
मुजफ्फरपुर में अगर आप हवाई जहाज़ में नहीं चढ़ सके हैं तो इस अब रेस्टोरेंट में, इस हवाई जहाज़ में रेस्टोरेंट बनाया जाएगा जिसमें आप जाकर इसमें खा सकते हैं और काफ़ी आपका अनुभव अच्छा रहेगा। क्योंकि आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर में एयरपोर्ट बनने वाला था लेकिन अभी तक नहीं बना है। इसका नाम क्या है? नाम एयरप्लेन रेस्टोरेंट इसका नाम रखा गया है। और यहाँ पर लोग दूर दूर से आकर सेल्फी लेते हैं, फ़ोटो खिंचवाते हैं और काफ़ी उत्साह का माहौल है। तो मुजफ्फरपुर वालों अब उड़ान तो नहीं भर सकी लेकिन इसमें खा सकते हैं, इसको छू सकते हैं, देख सकते हैं। तो मुजफ्फरपुर वालों में काफ़ी खुशी है क्योंकि जल्द ही ये रेस्टोरेंट तैयार होगा। आप देख सकते हैं सेल्फी ले रहा है एक लड़का और काफ़ी उत्साह का माहौल है। सेल्फी लेने आ रहे हैं लोग और काफ़ी उत्साहित हैं क्योंकि मुजफ्फरपुर में लोगों की उम्मीद थी कि उड़ान भर सकें लेकिन उड़ान नहीं भर पाई। तो क्या हुआ, कम से कम इसमें बैठेंगे तो सही, बैठने को तो मिलेगा और खाने पीने को भी मिलेगा। तो मुजफ्फरपुर वाले खुश हो जाइए। बने रहिए Live Cities के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए।